अगर आप बैचलर रहते हो या फिर cooking सीखना स्टार्ट कर रहे हो तो आज का ये वीडियो आपको बहुत काम आने वाला है। तो आज हम सीखेंगे बिल्कुल सिंपल jeera rice और दाल फ्राई की recipe. cooker लगाने से लेकर इसे सर्व कैसे करते हैं, ये सभी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, तो स्किप ना करें। तो सबसे पहले हम दाल फ्राई के लिए दाल धो लेंगे। तो यहाँ मैंने वन फोर्थ कप तुअर की दाल ली है। इसी के साथ वन फोर्थ कप से थोड़ी कम ऑरेंज वाली मसूर की दाल ऐड की है। इन दोनों दालों से दाल फ्राई काफ़ी बढ़िया बनती है। अब पानी डालकर दाल को साफ धो लेना है। जब तक कि ये पानी साफ नहीं हो जाता। दाल धुल चुकी है। अब बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो थोड़ा सा बारीक कटा हुआ लहसुन, किसा हुआ अदरक और हरी मिर्च डालें। साथ ही एक लाल टमाटर को मोटा मोटा काट कर ऐड किया है। अब स्वाद के अनुसार थोड़ा नमक और हल्दी पाउडर डालें। पानी के बिना तो दाल पक नहीं सकती और इस दाल को पकाने के लिए पानी कितना डालना है वो मैं आपको बताती हूँ। दाल से एक इंच ऊपर जितना पानी ऐड कर लें और एक टीस्पून देसी घी का ज़रूर डालें, इससे दाल बहुत ही टेस्टी बनती है। दाल की तैयारी हो गई। अब चावल देख लेते हैं। तो एक कटोरी चावल को साफ धोकर ले लिया है। अब चावल में कितना पानी डालना है, तो चावल के आधा इंच ऊपर तक के आप पानी डाल लें। थोड़ा सा नमक ज़रूर ऐड करें जिससे चावल फीके नहीं लगेंगे। दाल चावल की तैयारी हो गई है। अब cooker लगा लेते हैं। तो एक प्रेशर cooker में थोड़ा सा पानी डालकर ले लिया है। तो सबसे पहले दाल का डब्बा रखें और उसके ऊपर चावल का, और cooker को बंद कर ले। इसे हमें तीन सीटी आने तक के कुक कर लेना है। गैस की फ्लेम को मीडियम पर रख दे। cooker होने में पंद्रह से बीस मिनट लग जाएंगे। तब तक हम दाल फ्राई का तड़का बना लेते हैं। तो कढ़ाई में तेल और घी साथ में गरम करें। तेल गरम हो जाने पर इसमें जीरा और कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालें। कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर एकदम ऑप्शनल है, मगर इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। अदरक लहसुन की पेस्ट और बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करें। बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डालें। अब फ्लेम लो करके इसे भूनना स्टार्ट करें। मसाले को जलने नहीं देना है, इस बात का ध्यान रखें। प्याज अच्छे से भुन चुका है और तेल भी अलग हो गया है। अब इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे, जैसे धनिया पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर।
तुरंत मिक्स करें और पानी डाल लें जिससे ये जले ना। हल्का सा नमक डाल रही हूँ। दाल में ऑलरेडी नमक ऐड किया हुआ है। तेल छूटने तक मसाले को बढ़िया से भून लें। जब तक हमने तड़का तैयार किया, cooker भी हो गया और उसका प्रेशर भी निकल चुका है। तो cooker को खोलकर दाल चावल को हम बाहर निकाल लेते हैं। इस तरह से आप दाल और चावल एक साथ बनाते हैं ना, तो आपके टाइम और गैस की दोनों की बचत हो जाती है। दाल को एक साथ मिलाकर मिक्स कर लेंगे। बढ़िया से दाल गल चुकी है, तड़का भी तैयार है, इसने तेल छोड़ दिया है। तो उबली हुई दाल को डाल लें और एक साथ मिक्स कर लें। ज़रूरत पड़े तो उसी डब्बे में आप थोड़ा सा पानी डालकर ऐड कर सकते हैं। गाढ़ी पतली जैसी दाल आपको पसंद हो वैसी बना लें। दाल में उबाल आ चुका है, इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालें और ये लीजिए दाल फ्राई बनकर तैयार है। था ना दाल फ्राई को बनाना बड़ा ही आसान। अब फटाफट से jeera rice बना लेते हैं। तो एक पैन में दो चम्मच तेल और दो चम्मच घी को गरम कर लें। दोनों को ही समान मात्रा में लेना है। गरम हो जाने पर एक चम्मच जीरा डालकर उसे तड़कने दें। जैसे ही जीरा तड़क जाए, गैस की फ्लेम को लो करें और पकाए हुए चावल डाल लें। अगर आपका पैन ज़्यादा गर्म हो जाए तो यहाँ पर आप गैस बंद कर सकते हैं। जीरे को हमें काला नहीं करना है, वरना जीरे राइस का फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा। चावल डालकर हल्के हाथों से इसे टॉस कर लेना है। गैस की फ्लेम को यहाँ पर मैंने बंद कर दिया है। jeera rice तैयार है। धनिया पत्ती डालकर सर्व करें। दाल चावल के साथ सब्जी तो नहीं, मगर ये मसाला मिर्ची बना रही हूँ, जो बिल्कुल पाँच मिनट में बन जाती है और खाने का स्वाद बढ़ा देती है। पैन में तेल गरम करके जीरा, सौंफ, हल्दी और हींग डाल लें। फिर मोटी वाली हरी मिर्च को कट करके ऐड किया है। ये तीखी भी कम होती है। इसे हल्का सा पका लेना है। थोड़ा सा नमक डालें। फिर इसमें थोड़ा सा बेसन, अमचूर पाउडर, शक्कर, लाल मिर्च का पाउडर और धनिया पाउडर डाल लें। एक साथ मिक्स करके पकाएं और ये लीजिए मसाला मिर्ची बनकर तैयार है। है ना एकदम मिनटों में बनने वाली चीज़। सभी चीज़ें तैयार है। अब इन सभी चीज़ों को सर्व कर लेते हैं। तो एक प्लेट पे पहले jeera rice रख लें। तो आपको जितनी भूख लगी हो या आप जितना खाते हो उतना चावल परस लें और साइड में गर्मा गर्म दाल फ्राई डाल लें। इसी के साथ मसाला मिर्ची को रख लें, टेस्ट बढ़ा देगी। तो था ना आज का वीडियो बहुत ही कमाल का। I am sure आपको ये बहुत काम आने वाला है। तो वीडियो को तुरंत सेव कर ले और पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, comments और subscribe करना बिल्कुल ना भूलें।